माइकल जेक्सन डेड़ सो साल जीना चाहता था किसी के साथ हाल्प मिलाने से पहले दस्ताने पहनता था लोगों के बीच में जाने से पहले मूँ पर मास्क लगाता था उसकी देखरेक करने के लिए उसने अपने घर पर लगभग 12 डोक्टर नियुक्त किये हुए थे जो उसके सर के बाल से लेकर पाओ के नखून तक की जाँच दिन परती दिन किया करते थे उसका खाना लेबोर्टरी में चैक होने के बाद उससे खिलाया जाता था उसको वियायाम कराने के लिए 15 लोगों को रखा हुआ था माइकल जैक्सन एश्वेट था उसने 1987 में प्लास्टिक सरजरी करवा कर अपनी त्वचा को गोरा बनवा लिया था अपने काले माबाप और काले दोस्तों को भी उसने छोड़ दिया गोरा होने के बाद उसने गोरे माबाप को कराय पर लिया और अपने दोस्त भी गोरे बनाए शादी भी गोरी ओर्तों के साथ की नवंबर 15 को माइकल ने अपनी नर्स डेवी रो से विवा किया जिसने प्रिंस माइकल जैक्सन जूनियर और पेरिस माइकल कैथरीन को जन्म दिया वो धेड़ सो साल तक जीने के लक्ष को लेकर चल रहा था हमेशा ऑक्सिजन वाले बैड पर सोता था उसने अपने लिए अंगदान करने वाले डॉनर भी तियार कर रखे थे जिन्हें वह खर्चा देता था था कि समय आने पर उसे किड़नी फे पड़े आखे किसी भी शरीर के अंकी जरूर्ट पड़े तो वह उनको आकर दे दें उसको लगता था कि पैसे और अपने रुसूप के बदोलत मोत को भी चक्मा दे सकता है लेकिन वह गलस साबित हुआ में में उसकी हालत बहुत खराब हो गई थी पचास साल तक आते आते वे पतन के करीब पहुच गया था और जून पचीस दो हजार नो को वह इस दुनिया से चला गया जिसने अपने लिए डेड़ सो साल जीने के इंतिजाम कर रखे थे उसका इंतिजाम धरा का धरा रह गया दोस्तों जब उसकी बोडी को पोस्माटम हुआ तो डॉक्टर ने बताया कि उसका शरीर हड्डियों का धाचा बन चुका था उसका सिर गंजा था उसकी पसलियां कंदे हड्डियां तूट चुके थे उसके शरीर पर अंगिदर सुई के निशान थे प्लास्टिक सर्जरी क कारण होने वाले दर्द से छुटकारा पाने के लिए एंटिबायाटिक वाले दर्जनों इंजक्शन उसे दिन में लेने पड़ते थे माइकल जेक्शन की अंतिम्यात्रव को लगबग ठाई अरब लोगों ने लाइव देखा था यह अब तक की सबसे ज़्यादा देखी ज सेंजर सभी क्रेश हो गए थे उसकी मोत की खबर का पता चलते ही गूगल पर आठ लाख लोगों ने माइकल जेक्शन को सर्च किया जादा सर्च होने के कारण गूगल पर सबसे बड़ा ट्रेफिक जाम हुआ था और गूगल क्रेश हो गया था धाई घंटे तक गूगल काम नहीं कर पाया था मोत को चकमा देने की सोच रखने वाले हमेशा मोत से चकमा खा जाते हैं दोस्तों कुल मिलाकर सार यही है कि बनावटी दुनिया के बनावटी लोग कुदरती मोत की बजाए बनावटी मोत ही मरते हैं क्यों करते हो गुरूर अपने चार दिन के ठाट पर म आपको याद है कि दो दिन पहले किसी के साधी में आपने क्या खाया था? जीवन के प्रारंभिक वर्षों में क्यों हम पशों के तरह काम करते रहते हैं और काम में जुटे रहते हैं? कितनी पीडियों के खानपान और लालन पानल की वैस्ता हम करना चाहते हैं? हम में साधिकांस लोगों के दो बच्चे हैं, बहुत का तो सिर्फ एक ही बच्चा है हमारी जुरूरत कितनी है और हम कितना पाना चाहते हैं, इसके बारे में जरा सोचिए क्या हमारी अगली पीडी कमाने में शक्चम नहीं है, जो हम उनके लिए ज़्यादे ज़्यादे सेविंग कर देना चाहते हैं क्या हम सबताह में डेड़ दिन अपने मित्रों, अपने परिवार और अपने लिए स्पेर नहीं कर सकते क्या आप अपनी मासिक आयका 5% अपने आनन्द के लिए, अपनी खुशी के लिए खर्च करते हैं सामानिता जवाब नहीं में ही होता है हम कमाने के साथ आनन्द भी क्यों नहीं प्राप्त कर सकते दोस्तों इस से पहले कि आप सलिपडिस्क का सिकार हो जाएं इस पहले कि कॉलस्टरोल आपके हार्ट को ब्लोक कर दे आनन्द प्राप्ति के लिए समय निका लिए मेरे दोस्तों हम किसी प्रोपर्टी के मालिक नहीं होते किसी के भी बारे में उसके शांदार कपड़े और बढ़िया कार देखकर रायकाय मत कीजिए हमारे महान गनित और विज्ञान के शिक्षक स्कूटर पर ही आया जाया करते थे धनवान होना गलत बात नहीं है लेकिन सिर्फ धनवान होना गलत है आईए जिन्दगी को पकड़े इससे पहले की जिन्दगी हमको पकड़ ले एक दिन हम सब जुदा हो जाएंगे तब अपनी बातें अपने सपने हम बहुत मिस करेंगे दिन महीने साल गुजर जाएंगे शायद कभी कोई संपर्क नहीं रहेगा एक रोज हमारी बहुत पुरानी तस्वीर देखकर हमारे बच्चे हम से पूछेंगे कि तस्वीर में ये दूसरे लोग कोन हैं तब हम उसकुरा कर अपने एदरस आंसों के साथ बड़े फक्र से कहेंगे ये वो लोग हैं जिनके साथ मैंने अपने जीवन के बेहतरी इन दिन गुजारत है मेरे दोस्तों जीना सीखिए धन्यवाद जैहिंद